संक्रमन कभी भी किसी को भी हो सकता है संक्रमन से बचाव का सबसे प्रभावी तरीका यहीं है कि आप साफ सुत्रे रहें खमीर एक तरह का फंगस होता है जो की काफी कम मात्रा में योनी में रहता है अगर इसकी मात्रा योनी में जादा हो जाए तो संक्रमन हो सकता है यह संक्रमन महिलाओं में जादा तर पाया जाता है यह कोई गंभीर बिमारी नहीं है परन्तु यह महिलाओं को बहुत परिशान करता है इस फंगस को Candida albicans के नाम से जाना जाता है एक स्वस्थ योनी में बैक्टेरिया जादा होते हैं और खमीर की कोशिकाएं कम होती हैं इस बैक्टेरिया को Lactobacillus Acidophilus कहते हैं जो खमीर की मात्रा को कम करता है खमीर संक्रमन के कई कारण हो सकते हैं जैसे मदू में गर्भा वस्ता के दोरान estrogen का स्तर हार्मोन बदलने की पद्धती, कमजोर रोग प्रतिरोधक शमता और AIDS खमीर संक्रमन के अलग-अलग लक्षन देखे जा सकते हैं जैसे योनी में खुजली या सूजन मुत्र विसर्जन या योन क्रिया के समय दर्द और जलन गाढ़ा एवं गंद रहित द्रव्य निकलना जो आपके मासिक धर्म के एक हफ़ते पहले निकल सकता है पिशाब में जलन खमीर संक्रमन को ठीक करने के लिए जड़ी बूटिया पहला गंधक रसायन गंधक रसायन शुद्ध सलफर से तयार किया जाता है गंधक रसायन यूरिनरी ट्रेक्ट इन्फेक्शन को मैनेज करने में मदद करता है यह रोक प्रती रोधक शमता को बढ़ाने में और दूसरे फंगल इन्फेक्शन को कंट्रोल करने में मदद करता है दूसरा निर्गुंडी तेल निर्गुंडी तेल शरीर में कई प्रकार के फंगल इंफेक्शन्स को कंट्रोल करने में मदद करता है निर्गुंडी तेल को बनाने के लिए कई जड़ी बूटियों की ज़रूरत पड़ती है जैसे मंजिस्था, कालिहरी, हल्दी, निर्गुंडी, तिल तेल तीसरा, नीम कैपसूल्स नीम को रोगानु रोधक, अंटिसेप्टिक और डितॉक्षिफिकेशन प्रोपर्टीज के लिए जाना जाता है यह रोग प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाता है खाना खाने के बाद हर रोज दिन में दो बार एक-एक कैपसूल लेने से फंगल इनफेक्शन में फायदा होगा चौथा, प्रदरंतक चूण यह चूण आयरुवेदिक मेडिसिन में बहुत ही प्रसिद्ध है यह वात और पित्त को बैलन्स करने में मदद करता है प्रदरंतक चूण, यूटराइन फिबरोईट्स, अनियमित मासिक धर्म, बवासीर, दर्द, जलन और अन्य कई महिलाओं संबंदित रोगों के इलाज के लिए बहुत ही लाबदायक है आशा है आप सबको यह वीडियो पसंद आई होगी इसे लाइक और शेयर करना ना भूले भविश्य में और अधिक जानकारियों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद